आप ये तस्वीर देख रहे हैं, Rahul Dravid. जब कल रात भारत ऑस्ट्रेलिया के हाथों वर्ल्ड कप क्रिकेट का फाइनल हार गया था, तब Rahul Dravid जो इस पूरे टूर्नामेंट में पर्दे के पीछे रहे थे, एक भी बयान नहीं दिया था, तब भारत की हार पर वो सामने आए और उन्होंने पत्रकारों के सवालों का सामना किया। इसे कहते हैं जवाबदेही। आपके स्क्रीन पर रोहित शर्मा, यह व्यक्ति लगातार भारत को एक शानदार शुरुआत देता रहा। इसने इस बात की परवाह नहीं की कि उनकी उस हिटिंग से उनकी विकेट भी जा सकती है। सेमीफाइनल में आपने देखा, आपने फाइनल में देखा, शानदार शुरुआत रोहित शर्मा ने की। क्यों? क्योंकि वो भारत को एक शानदार शुरुआत देना चाहते थे। वो इस बात की परवाह नहीं कर रहे थे कि मुझे सेंचुरी मारनी है, कि मुझे एक लंबी पारी खेलनी है। वो एक शानदार तेज शुरुआत देना चाहते थे। वो अपने रिकॉर्ड की परवाह नहीं कर रहे थे। इसे कहते हैं ज़िम्मेदारी निभाना। अब आप कह रहे हैं मैं इस बात का ज़िक्र क्यों कर रहा हूँ? मैं इस बात का ज़िक्र इसलिए कर रहा हूँ दोस्तों कि पिछले काफ़ी अरसे से Uttarakhand के Silkyara Tunnel में 40 मजदूर फंसे हुए हैं। 40 मजदूर इस देश के प्रधानमंत्री दिवाली मिलन समारोह में GodiMedia को संबोधित कर सकते हैं। तीन ऐसे पत्रकारों के सामने हाथ जोड़ सकते हैं जो उनके सामने नतमस्तक होकर खड़े हुए थे, जिनके आपराधिक इतिहास हैं। प्रधानमंत्री वर्ल्ड कप क्रिकेट के फाइनल में जा सकते हैं मैच देखने के लिए, मगर उनके मुँह से Uttarakhand में फंसे हमारे 40 मजदूरों के बारे में एक शब्द सामने उभर कर नहीं आया है। मुझे बताइए ना, क्या प्रधानमंत्री ने Uttarakhand के Silkyara Tunnel में फंसे 40 मजदूरों के मुद्दे पर एक भी बात कही है?
वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुँच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। NewsChakra, खबर की गहराइयों को टटोलता।
मगर ये बात मुझे हैरत में नहीं डालती, क्योंकि आज इतने दिन गुजर गए। मणिपुर को लेकर प्रधानमंत्री ने संसद में कहा था, मगर एक तरह से वो विपक्ष पर तंज कसा था, ताना मारा था। मणिपुर में हालात बद से बदतर हो गए, मगर प्रधानमंत्री खामोश रहे, उन्होंने एक शब्द नहीं कहा। जब गंभीर मुद्दे होते हैं तो प्रधानमंत्री खामोश हो जाते हैं। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या Uttarakhand के Silkyara Tunnel में फंसे 40 मजदूरों की जान की कोई कीमत नहीं है? मैं आपको बतला दूँ दोस्तों, सड़क और परिवहन मंत्री NitinGadkari जो हैं वो अपने पूरे लाव लश्कर के साथ वहाँ पहुँचे। उन्होंने पत्रकारों के सवालों का जवाब भी दिया। उसका जिक्र मैं आगे जाके करूँगा आपके सामने।
मगर मैं सवाल GodiMedia से भी पूछना चाहता हूं। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, आज से कई सालों पहले एक बच्चा प्रिंस एक गड्ढे में गिर गया था। आपको याद होगा दोस्तों, चौबीसों घंटे लगातार प्रिंस बचेगा नहीं बचेगा, प्रिंस बाहर आएगा नहीं आएगा, इस पर न्यूज चैनल्स ने कवरेज दिखाया था, ड्रामा किया था। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्या इन 40 मजदूरों के जान की कोई कीमत नहीं है? मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि किस न्यूज चैनल के प्राइम टाइम में आप लगातार उन मजदूरों पर कार्यक्रम देख रहे हैं? क्यों, क्या गुनाह है उनका? क्या देश की जनता को जानने का हक नहीं कि सरकार उन्हें बचाने को लेकर क्या प्रयास कर रही है? क्या देश की मीडिया का एक कर्तव्य नहीं है कि वो सरकार पर दबाव बनाए कि वो अपना काम करें? मैं आपको, NitinGadkari वहां पहुंचे थे, अच्छी बात है। मैं खुद मानता हूं दोस्तों कि NitinGadkari इस सरकार के जिम्मेदार मंत्रियों में से एक हैं और वो अपना काम काफी संजीदगी से करते हैं। उनसे पत्रकारों ने सवाल भी पूछे, उनसे पूछा गया कि आखिर इस Tunnel में एस्केप Tunnel क्यों नहीं बनाया गया, यानी कि वो Tunnel जिसके जरिए हमारे मजदूर बच सकते थे। कोई जवाब नहीं था NitinGadkari के पास, वो इधर-उधर की बातें करने लगे। सुनिए, जब एस्केप Tunnel पर पत्रकारों ने उनसे सवाल पूछा तब उन्होंने क्या कहा।
एस्केप Tunnel का प्रावधान होना चाहिए था, अगर होना चाहिए था तो यहाँ पे एस्केप Tunnel क्यों नहीं? सर, ये एस्केप Tunnel वाली बात जो होती है, इसको अलग से बात करिए तो इसका बहुत डिटेल में स्टडी कर चुका हूँ। और अभी हमने जम्मू कश्मीर में ये जो I L F S का Tunnel बना है, जम्मू कश्मीर जम्मू में दूसरी अभी जो इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री हाँ, चिनानी चिनानी निशानी क्या नाम हाँ?
चिनानी नाशनी चिनानी नाशनी।
हाँ, चिनानी निशानी। तो वो Tunnel में हमने एस्केप Tunnel बनाई है। अभी तक हिंदुस्तान में और वर्ल्ड में एस्केप Tunnel जहाँ बने उसका एक आधे बार यूज हुआ, कभी हुआ नहीं। और अब एक बात जरूर है कि इसके ऊपर ऐसी घटना होती है, ये अनएक्सेप्टेबल है। अभी तक एक बार हुई थी, अब अचानक बीच में से गिर जाना और वो कॉन्क्रीटिंग अभी मैं जाते अस्सी मीटर तक हुआ है और कॉन्क्रीटिंग चल ही रहा था। तो ये ऐसा कुछ घटना है कि ये अचानक हुई है।
मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, मैं यहां पर NitinGadkari पर सवाल नहीं कर रहा हूं। मैंने बताया आपको, मेरे हिसाब से वो इस सरकार के जिम्मेदार मंत्रियों में से एक हैं। वो वहां पहुंच गए, अच्छी बात है। मेरा अफसोस जो है प्रधानमंत्री Narendra Modi के तेवरों को लेकर है और GodiMedia को लेकर है। मैं फिर आपसे पूछना चाहता हूं, आपने किस न्यूज चैनल में उन 40 मजदूरों के फंसे होने की खबर को लेकर लगातार कवरेज देखी है? क्या उन मजदूरों की जान की कोई कीमत नहीं है? क्या आपको इस बात का आभास है कि वो मजदूर जो इस वक्त वहां फंसे हुए हैं, उनके परिवारों पर क्या बीत रही होगी?
आज मैं GodiMedia से एक सवाल करता हूं दोस्तों। इंडियन एक्सप्रेस की एक खबर देखिए। इंडियन एक्सप्रेस यह बता रहा है कि सरकार जो है उसने पांच रणनीतियां बनाई हैं उन मजदूरों को बचाने के लिए। जिस Tunnel में वो फंसे हुए हैं, हॉरिजॉन्टल अंदाज में गड्ढा किया जा रहा है ताकि उन तक पहुंचा जा सके, और साथ ही वर्टिकल अंदाज में, यानी कि दो तरीके से गड्ढे किए जा रहे हैं ताकि उन मजदूरों को पहुंचा जा सके और उन्हें बाहर निकाला जा सके। इसके अलावा एक फाइव पॉइंट रणनीति तैयार की जा रही है, पांच बिंदुओं की रणनीति ताकि उन मजदूरों को बचाया जा सके। GodiMedia के पास इतना कुछ है कहने को, मगर कोई कुछ नहीं कह रहा है। क्यों नहीं कह रहा मैं आपको बताता हूं। क्योंकि जैसे ही आप इस खबर पर आएंगे, सरकार की जवाबदेही बढ़ जाएगी, सरकार को सवालों का जवाब देना पड़ेगा, सरकार पर दबाव बनेगा। इसीलिए GodiMedia नहीं चाहती कि वो किसी भी कीमत पर सरकार से सवाल करे। GodiMedia क्या कर रहा है मैं आपको बताता हूं। ये देखिए, प्रधानमंत्री के सामने उनके दिवाली मिलन समारोह में हाथ जोड़े पत्रकार खड़े हुए हैं। जैसे मैंने बताया, इनमें से कुछ ऐसे पत्रकार हैं जिनके आपराधिक इतिहास हैं, जो जेल में रहे हैं, वसूली को लेकर, टीआरपी घोटाले में लेकर इनको प्रवर्तन निदेशालय ने गिरफ्तार तक किया है। ये वो लोग हैं दोस्तों। प्रधानमंत्री के पास इन लोगों से मिलने का वक्त है। सबसे बड़ी बात, मैंने देखा कई पत्रकार ये कह रहे हैं कि हम बहुत खुशकिस्मत हैं कि प्रधानमंत्री हमसे मिल रहे हैं। एक पत्रकार ने यह तक कहा कि मेरी तबीयत खराब थी और प्रधानमंत्री ने मुझसे पूछा कि तुम्हारी तबीयत कैसी है, कितने महान प्रधानमंत्री हैं हमारे। यह सब कहा जा रहा है दोस्तों, मगर इनमें से एक भी पत्रकार प्रधानमंत्री Narendra Modi से यह नहीं पूछेगा कि प्रधानमंत्री दस साल गुजर चुके हैं, आपने अब तक एक प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं किया? आखिर क्या वजह है प्रधानमंत्री कि हमारे मजदूर फंसे हुए हैं और आपका एक भी बयान नहीं आया? आखिर क्या वजह है जब गंभीर मुद्दे होते हैं तो प्रधानमंत्री हमेशा उस पर खामोश रहते हैं? अपने घर में जिन लोगों ने ओलंपिक्स में, एशियन गेम्स में मेडल जीता है, आप उनका सम्मान करते हैं, मगर जब वो खिलाड़ी सड़क पर उतर जाते हैं आप ही के एक सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ यौन उत्पीड़न को लेकर, तब आप एक भी शब्द नहीं कहते हैं। क्या ये पत्रकार ये सवाल कर रहे हैं? मैं आज GodiMedia से पूछना चाहता हूं, वो जो 40 मजदूर फंसे हुए हैं, आप चाहते तो ये बहुत बड़ी खबर हो सकती थी। मसलन आप लगातार अपने रिपोर्टर्स को वहां पर फोकस रखते कि भाई पल पल की जानकारी देते रहते कि क्या पता चल रहा है, कहां तक बात पहुंची, बगैर राहत कार्यों में रुकावट पैदा किए हुए आपको यह जानकारी मिलती रहती, आप अपने दर्शकों तक वो जानकारी पहुंचाते। आपका एक रिपोर्टर उन मजदूरों के परिवारों के साथ रहता, वो लोग इस लम्हे में क्या महसूस कर रहे हैं, उन्हें कितनी उम्मीदें हैं, उनकी बात आप अपने दर्शकों तक पहुंचाते हैं। मगर ये सब नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है, इसको समझना पड़ेगा आपको। वो इसलिए नहीं हो रहा है कि जब परिवार का दर्द सामने आएगा तो स्वाभाविक सी बात है सरकार पर सवाल होगा। तब इस देश की जनता यह भी सवाल करेगी कि आखिर क्या वजह है कि प्रधानमंत्री का इस पूरे मुद्दे पर एक भी ट्वीट सामने नहीं आया है। क्या वजह है? यह सवाल तो होना चाहिए ना कि प्रधानमंत्री इस मुद्दे पर खामोश क्यों हैं? क्यों प्रधानमंत्री के लिए ज्यादा जरूरी दिवाली मिलन समारोह है? क्यों प्रधानमंत्री के लिए वर्ल्ड कप क्रिकेट के फाइनल में जाकर मैच देखना ज्यादा जरूरी है? यह सवाल किए जाएंगे और ऐसा बार-बार होता है। आज मीडिया पत्रकारिता के मायनों को भूल गया है, रिपोर्टिंग के मायनों को भूल गया है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वहां पर Silkyara Tunnel में मीडिया नहीं है, बिल्कुल है, शायद सभी न्यूज चैनल्स के भी हैं, मगर मैं आपसे पूछना चाहता हूं, लगातार कवरेज कितने चैनल्स ने किया है? दर्शक होने के नाते आपको इनसे सवाल तो ये पूछना चाहिए ना कि हम उन्हें कैसे भूल सकते हैं। दोस्तों, प्रधानमंत्री Narendra Modi से जवाब ना मांगना, उनकी जवाबदेही ना तय करना, भारतीय जनता पार्टी को गंभीर समस्याओं को लेकर कटघरे में ना रखना, दरअसल इसका लिंक कहीं ना कहीं उस दिवाली मिलन समारोह से है। क्योंकि उस दिवाली मिलन समारोह में क्या हो रहा था, लाइन से जो तमाम पत्रकार खड़े हुए थे प्रधानमंत्री के सामने, मुस्कुरा रहे थे, इनके चेहरे की मुस्कान को देखिए, इनकी मुस्कान को अगर आप पढ़ें तो आपको ऐसा लग रहा है कि मानो ये लोग ये बोल रहे हैं कि ए मालिक तेरे बंदे हम। सब इस बात को लेकर खुश हैं कि आपने हमारे लिए वक्त तो निकाला। इनकी आंखों में यह सवाल नहीं है कि आज हम एक ऐसे देश में रह रहे हैं जहां की सत्ता जनता के मुद्दों को लेकर जवाबदेह नहीं है। मुद्दा सिर्फ Silkyara Tunnel में फंसे वो 40 मजदूर नहीं है, मुद्दा इस देश की हर समस्या है और उस हर समस्या में जवाबदेही जो है वो तय नहीं की जाती, उल्टा बचाने की कोशिश की जाती है। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं दोस्तों, एक के बाद एक ट्रेन एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, रेल हादसे हो रहे हैं। आपको याद है रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से सवाल करना तो बहुत दूर की बात है, GodiMedia उनकी नौकरी बचाने में लगा हुआ था। मैं नहीं भूला हूं जब बालासोर में वो बड़ा ट्रेन हादसा हुआ था जिसमें 300 लोग मारे गए थे, तब GodiMedia यह कह रहा था कि इतना पढ़ा लिखा रेल मंत्री हमें कहीं मिला है।
अरे भाई, पढ़ा लिखे रेल मंत्री होने से क्या फ़ायदा? अगर कोई जवाबदेही नहीं है और अगर आप गलतियाँ कर रहे हैं, आप उन गलतियों से सीख नहीं ले रहे हैं और एक के बाद एक हादसे हो रहे हैं, तो जवाबदेही तो तय की जानी चाहिए ना। क्योंकि मैं नहीं भूला हूँ, ये वही रेल मंत्री हैं जिन्होंने कहा था कि साहब हमारी एक टेक्नोलॉजी है, कभी कोई ट्रेन जो है वो टक्कर नहीं कर सकती, कोई भी ट्रेन जो है अपना सिग्नल अगर पार करेगी तो वक्त आते वो रुक जाएगी, पहले ही रुक जाएगी, तमाम तरह की बातें की गई थी, मगर कोई सवाल नहीं किया जाता है। मैं नहीं भूला हूँ, जब बालासोर ट्रेन हादसा हुआ था, प्रधानमंत्री वहाँ पहुँच गए थे। हम्म? प्रधानमंत्री वहाँ पहुँच गए थे और उस पूरी कवरेज में, उस पूरी रिपोर्टाज में GodiMedia का यही फोकस था कि देखिए कितने महान प्रधानमंत्री हैं, वहाँ पहुँच गए हैं और जायजा ले रहे हैं, देखिए अश्विनी वैष्णव, इनकी आँखों में आँसू हैं, दर्द हैं, इस तरह की बातें की जा रही थी। मगर मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, वो जो Silkyara Tunnel में मजदूर फंसे हैं, क्या वहाँ प्रधानमंत्री कुछ देर के लिए नहीं पहुँच सकते? चलिए पहुँचना ना सही, एक बयान तो जारी कर दीजिए। मुझे एक बयान प्रधानमंत्री का नहीं मिला है जो उन्होंने इस मुद्दे पर कहा। हो सकता है मुझसे भूल चूक हो रही हो, हो सकता है कि उन्होंने बयान दिया हो जो मुझे अब तक नजर नहीं आया, तो कृपया मुझे एनलाइटन कीजिए, हम्म, कृपया मुझे बताइए कि कहाँ प्रधानमंत्री ने इस मुद्दे पर अपनी चिंता जाहिर की है। वो GodiMedia जो आज से कई सालों पहले, जैसे कि मैंने आपको बताया, प्रिंस एक गड्ढे में गिर जाता है, उस पर चौबीसों घंटे की कवरेज करता है, उसके दिल में उन 40 मजदूरों का दर्द नहीं है, उनके परिवार का दर्द नहीं है। उल्टा मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, अगर वो परिवार सामने आ गए और सरकार से जवाबदेही तय करने की बात करने लगे तो उन्हें एंटी नेशनल बता दिया जाएगा, उनके बारे में कहा जाएगा ये Congress के हाथ की कठपुतली हैं, अर्बन नक्सल हैं। आप भूल गए इन्होंने हमारे किसानों के बारे में क्या-क्या कहा था, शाहीन बाग की महिलाओं और बच्चों के बारे में क्या-क्या कहा था। आप भूल गए इन्होंने किस तरह से हमारी महिला पहलवानों को बदनाम किया था। इनमें से किसी में हिम्मत नहीं थी बृजभूषण शरण सिंह से सवाल करने की। तो क्या आप ये उम्मीद कर रहे हैं कि Uttarakhand के एक Tunnel में फंसे मजदूरों की आवाज ये बनेंगे? सवाल ही नहीं पैदा होता। मुझे पूरा विश्वास है दोस्तों कि NitinGadkari साहब जो प्रयास कर रहे हैं वो रंग लाएगी, मगर मुद्दा यहाँ जवाबदेही तय करने का है और देश अपने उन 40 मजदूरों को नहीं भूल सकता। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।